Hello everyone, welcome to electrical department. आज की जो वैकेंसी आ रखी है Hitachi Energy कंपनी की तरफ से न्यू रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है। परमानेंट Job है, कोई कॉन्ट्रैक्चुअल Job नहीं है। इन सभी वैकेंसी के लिए बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस की नीड नहीं है। पोजीशन की बात करें तो डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए वैकेंसी है, जिसमें अगर आपने डिप्लोमा या बीटेक कर रखा है तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ब्रांच की बात करें तो ऑलमोस्ट ऑल ब्रांच के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की बात करें तो इसमें आपको 3.2 लाख पर एनम से लेकर 5.9 लाख पर एनम तक का सैलरी देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बढ़िया सैलरी है। तो आप लोग ये अपॉर्चुनिटी मिस मत करना और इसमें ज़रूर से अप्लाई कर देना। तो कैसे इसमें अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सारा चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और TELEGRAM भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इस वैकेंसी के रिगार्डिंग आगे जो अपडेट आएगा वो TELEGRAM चैनल पर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अब चलते हैं वैकेंसी के मेन नोटिफिकेशन पर। ये वैकेंसी जो है HITACHI Energy की तरफ से निकाला गया है। इस कंपनी के बारे में आपको बताया तो ये जो कंपनी है बेसिकली ये कंपनी पावर इलेक्ट्रॉनिक्स की फील्ड में वर्क करती है और ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, जैसे आपका यूपीएस हो गया, drives, solar inverter, air compressor और रेलवे इन्वर्टर की कंपनी जो है मैन्युफैक्चरिंग करती है। इसमें एग्जीक्यूटिव डिप्लोमा ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी हम HITACHI Energy के ऑफिशियल साइट पर हैं। आप इसके करियर सेक्शन वाले पेज में जाएंगे तो आपको ये वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। ये ऑफिशियल वैकेंसी निकाला गया है HITACHI Energy कंपनी की तरफ से। यहाँ पर थोड़ा सा आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको ये वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। देखते हैं यहाँ पर जो पोजीशन रखा गया है इसमें, यानी कि जिस पोजीशन के लिए वैकेंसी निकाली गई है executive diploma trainee field service की पोजीशन के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। इसके बाद यहाँ नीचे आप आएंगे तो आपको सारा डिटेल देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी के बारे में डिटेल में दिया गया है, अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। बात करें यहाँ पर आपका Job लोकेशन कहाँ पर होगा, तो Job लोकेशन की बात करें तो आपको बेंगलुरु कर्नाटका में Job लोकेशन देखने को मिल जाएगा और ये बिल्कुल परमानेंट Job है, किसी प्रकार का कॉन्ट्रेक्चुअल Job नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं फुल टाइम परमानेंट Job है। एक्सपीरियंस की बात करें तो किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस का रिक्वायर्ड नहीं है। एंट्री लेवल का पोजीशन है, यानी कि फ्रेशर कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और पोजीशन की बात करें तो एग्जीक्यूटिव डिप्लोमा ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। वैकेंसी जो है बिल्कुल लेटेस्ट वैकेंसी निकाली गई है, अभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर और चीज़ें डिटेल में दिया गया है, यानी कि अगर आप इसमें सेलेक्ट होते हैं तो आपका इसमें क्या वर्क होगा। चलिए बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का। तो अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है इलेक्ट्रिकल ब्रांच से या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल से संबंधित जितने भी एलाइड ब्रांच है उससे आपने डिप्लोमा कर रखा है और आपके पास डिप्लोमा में 7.5 सीजीपी यानी कि मिनिमम 75% है तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर कुछ स्किल्स रिक्वायर्ड है, ये आपके पास होना चाहिए, लाइक माइक्रोसॉफ्ट आपका बेसिक, अ, अ, नॉलेज होना चाहिए आपके पास। और फिर यहाँ पर जो स्किल्स दिया गया है ये स्किल आप लोग अपने रिज्यूमे में ऐड जरूर कर लेना ताकि शॉर्टलिस्ट होने का चांस ज़्यादा हो। ठीक है, तो इसमें अप्लाई कैसे करना है अभी आपको हम अप्लाई करके दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले बात करते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसेस का। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें सबसे पहले आप इसमें अप्लाई करेंगे। अगर आपका रिज्यूमे शॉर्टलिस्टेड होता है तो आपके पास HITACHI Energy की तरफ से असेसमेंट के लिए मेल आएगा। असेसमेंट अगर आप क्लियर करेंगे तो आपका इसमें एक इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू की बात करें तो आपका इसमें एचआर राउंड और टेक्निकल राउंड, दो राउंड इंटरव्यू होते हैं। टेक्निकल राउंड में आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये कंपनी जो है बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में ही वर्क करती है। इसके बाद इंटरव्यू क्लियर होने के बाद इसमें आपका मेडिकल और इसके बाद फाइनल ज्वाइनिंग हो जाता है। सैलरी की बात करें तो जब आप डिप्लोमा ट्रेनिंग की पोजीशन पर होंगे तो आपको इसमें सैलरी देखने को मिलेगा 2.9 लाख पर एनम का सैलरी देखने को मिलेगा। जैसे ही आपका जो ट्रेनिंग का पोजीशन है वो कंप्लीट हो जाएगा, आप आगे के पोजीशन के लिए जब जेई की पोजीशन पर आ जाएंगे तब इसमें जो आपका सैलरी होगा आपको 5.9 लाख पर एनम का सीटीसी देखने को मिल जाएगा, जो कि डिप्लोमा के लिए बेहतरीन सैलरी है। तो जो भी इसमें इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई कैसे करेंगे, आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको अप्लाई नाउ का बटन दिख जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं, इस बटन पर क्लिक करके आपको अपना अकाउंट बना लेना है इनके ऑफिशियल साइट पर। अकाउंट बनाने के बाद बेसिक डिटेल फिल फिल करना है और इसके बाद आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, चलिए इसमें हिटैची की तरफ से अप्रेंटिसशिप की भी वैकेंसी निकाली गई है, उसके बारे में भी आपको इसी वीडियो में हम बता देते हैं। तो वो जो जो भी कैंडिडेट अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं हिटाची कंपनी से, वो भी अप्लाई कर पाएंगे। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल लेटेस्ट वैकेंसी है ये Hitachi high rail power electronics company की तरफ से पाँच दिन पहले लिंक्डइन पर इनके ऑफिशियल पेज पर पोस्ट किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो पोस्ट होगा अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए वैकेंसी निकाली गई है और आपका जो इसमें जॉब लोकेशन होगा गुजरात में आपको जॉब लोकेशन देखने को मिलेगा। और इसमें जो सिलेक्शन रखा गया है डायरेक्ट इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन रखा गया है। और चलिए बात करते हैं कौन कौन से डिपार्टमेंट में आपको वर्क देखने को मिलेगा। तो आपका जो डिपार्टमेंट होगा प्रोडक्शन, टेस्टिंग, क्यूसी, क्यूए और कस्टमर सपोर्ट डिपार्टमेंट में वर्क देखने को मिल जाएगा। जॉब लोकेशन की बात करें तो सनद गांधीनगर गुजरात में आपको जॉब लोकेशन देखने को मिल जाएगा। एक्सपीरियंस की बात करें किसी प्रकार का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, क्योंकि ये जो अप्रेंटिसशिप का पोजीशन है तो अप्रेंटिसशिप में किसी प्रकार का एक्सपीरियंस का रिक्वायर्ड नहीं होता है। इसमें आपको जो ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग की बात करें तो वन ईयर का आपको ट्रेनिंग पीरियड देखने को मिल जाएगा, जिस ट्रेनिंग पीरियड में आपको इस कंपनी में काफ़ी कुछ सीखने को मिल जाएगा, क्योंकि जो आपका इसमें वर्क होगा प्रोडक्शन, टेस्टिंग, क्यूसी, क्यू में डिपार्टमेंट में होगा। इस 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 कंपनी से आप अप्रेंटिसशिप करने के बाद टाटा हो गया, एल हो गया, इन सारी टॉप एमएनसी कंपनी में भी इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है या फिर बीई बीटेक कर रखा है पावर इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में या फिर इलेक्ट्रिकल ब्रांच में, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेली कम्युनिकेशन में या फिर मैकेनिकल ब्रांच से, तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर पाएंगे। इंटरव्यू डिटेल की बात करें तो इंटरव्यू देने के लिए आपके पास काफ़ी टाइम है, आप जा सकते हैं। तेईस मार्च को इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा दस बजे से साढ़े तीन बजे तक और वेन्यू यहाँ पर दिया गया है। डायरेक्ट आपको कंपनी में जाना है, Hitachi high rail power electronics power limited Gujarat में कंपनी, वहीं पर आपको जाना है वॉक इन इंटरव्यू के लिए। अब क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है यहाँ पर दिया गया है, आपको अपना अपडेटेड रिज्यूम का कॉपी लेके जाना है और आपके आधार कार्ड का कॉपी लेके जाना है, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट्स आप लेकर जा सकते हैं वहाँ पर और आपका जो अप्रेंटिसशिप होगा नेट्स पोर्टल के थ्रू आपका अप्रेंटिसशिप कराया जाएगा। सैलरी की बात कर लें इसमें तो आपको इसमें जो सैलरी मिलेगा, मिनिमम सैलरी बता रहे हैं तो आपको इसमें पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ डिप्लोमा वालों के लिए सैलरी मिलेगा और बीई बीटेक वालों के लिए बात करें तो अप्रॉक्स अट्ठारह हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी देखने को मिल जाएगा। ये सैलरी डिफरेंट भी हो सकता है, वो कंपनी के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। ये हम इंटरनेट के सोर्स के आधार पर आपको सैलरी बता रहे हैं। तो हिटैची में परमानेंट रोल पर भी वैकेंसी आई है और अप्रेंटिसशिप रोल पर भी, जिस पर भी आप जाना चाहते हैं इसमें अप्लाई करके जा सकते हैं। सारा प्रोसेस हमने बता दिया है आपको और अप्लाई करने का लिंक, नोटिफिकेशन का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आप लोग अपना ब्रांच और किस ईयर के पास आउट है कमेंट में जरूर बताइएगा, ताकि जो नेक्स्ट वैकेंसी हो आपसे रेलिवेंट हो। तो अब हम मिलते हैं।